कई बार हमारे दिमाग में ये मित होता है ना कि प्लांट फूड खाने से हमें प्रोटीन कंप्लीट नहीं मिलेगा वो कई ना कई यही कारण है कि हम अगर उसको प्रॉपर तरीके से नहीं खा रहे हैं उसको कंबाइन करके नहीं खा रहे हैं तब जाके कई प्रॉब्लम्स आत जीछ दुट्रेों कि आपने कभी डिया चावल ए कॉम्पिनेशन सुनें जो न्यूट्रल ग्रेंद उसका मतलब यह नी कि वह आपको खाने है भाद सारे लोग चाने मुझे मिलते है मैम हमें यह जो ओण न्यूट्रल ग्रेंच यह तहो भ्याननी निहीं चाहिए तो तो I can defend myself. अब जो मिठा से वह कहां से आगी उसमें प्राउटिंग ने क्या किया जो स्टार्च है स्टार्च कॉंप्लेक्स है उसको सिंपल फॉर्मे कर दिया शुगर्ज में इसलिए वो दाना मिठा हो गया मैं आपके साथ सहमत नहीं हूँ अब पेशेंट को अगरम लोगों वो दे देंगे तो पहले वो तो पहले ही विमार है अगर किसी भी एक्सपार डॉक्टर की भी बात करेंगे तो वो एक चम्मच या दो चम्मच से जाला वो स्प्राउट किसी को नहीं देगा असिकाल जी न्यूज एशिया पंचाबी देख रहे हैं तुसी ते मैं हां कुलवांसी हैं सेथ मामले नों लेके आज जी का जिहा विशा तड़े रूबरू करन जा रहे हैं जीड़ा विशा बहुत देर तो असी जिदों बच्पन तो पैदा होयां पा साधे आलगवा को मर्या असी उसनों रोज दिन चरह देविशामल है साड़ा खाना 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 खाने देख मभीनेशन न बखंगिर हो राजमा चावल कडि चावल दाल चावल अलगलग चीजां देख कि एटे पेखे पुर्ख्यां दी खास सोचछ जी एक एक ना नूं कम्भीनेट किता गया कि येनाř कंभीनेशन देनाल हान ननू कुछ प्रूटीन मेला दे रूप देविचे माइनो एसेट मनके हों देने हों और की वो मनके के मिसींग हो जाने ता है उदा नुक्सान हो दे आपने बोडी नु यह कुछ डेफिजेंसी आजें है इस विशे देविचे मेरे नालाज माहर ने डॉक्टर रोजी बांसल पीएच ली ने फूड प्रसेसिंग टेक्नोलोजी देविच इना ने इस तो इलावा जड़े है खालसा को लिट पठ्याला देविच एह लेक्सरार ने ते इस विशे देविचे इना ने काफी लंबी खो लागी तक कि उदा क्यों अपना दमाग नू एक्सेप्त नहीं करता रदा नुज एशे पंजाबी देबहुत स्वागता था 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 ने इंट्डिक्शन देटी अपा ओफ दा केमरा जिदों डिसकुस कर रहे हैं कि हर चीदा एका पॉंबीनेशन बने है एका कॉम्भीनेशन बने प्छे कोई हां और कोई कॉई सड़ते धोरेलाख कर गए धेक बनाए कोई और नंए स betrayal 656 Cand ले प्रएं firstly तुछ करके ही सौरें चीज़िम बनाएं आने उ तुम्मेहиков हैं जदा ने सबसे पहले तो यह बताना चाहूंगी कि जो प्लांट फूड्स हैं कई बार हमारे दिमाग में मित होता है कि प्लांट फूड खाने से हमें प्रूटीन कंप्लीट नहीं मिलेगा कि हम अगर उसको प्रॉपर तरीके से नहीं खा रहे हैं, उसको कंबाइन करके नहीं खा रहे हैं, तब यह वह से कम्प्लीट प्रूटीन है, और पूर्छ लर्सीन, अगर उन कि आपने कभी गिया चावल अलू चावल यह कॉंबिनेशन सुने हैं और मुझे बड़ा स्वाद लगते हैं अलू चावल बड़ यह कॉंबिनेशन नहीं है पर यह सोच समझ के बनाएगा कि क्योंकि हमारे जो पूरवज थे देवर और मॉर साइंटेस्ट थैन वी पीपल आर अब क्या होते हैं आप लगा लो वीट है या मिलेट्स हैं इनमें एक अमाइनो एसिड होते हैं यह मिसिंग है ऐसी पलसी इनमें मीथिओनीन नहीं है अमाइनो एसिड अब जो मोतियों की माला का आप कॉंसेप्ट का रहें कि एक-ए हमाइनो एसिड गे 25 म आपकी बोड़ी को पूरा आधा नहीं देगा तो यह सारा का सारा जो वो कुछ सोच समझ के बनाए गए हैं और हमें उसको उसी फॉर्म में खाना है अब मेरे जितने भी मतलब फूड डिजाइन्स मैं खुद करती हूं तो इस इस माई यूएसपी आक्चली कि मैं जितने भी हैं सीरियल उनको हमेशा किसी ना किसी अच्छे मतलब रूटीन रिच के साथ कंबाइन करके और मिश् tätण आलें और ओर ज्क जो अपने स्टेपल ठेड़ फूड आगे दूसरा किसी फूड भी जो है वो तीन तरह की है एक नीछिटव एक नेगटिव घ्रें एक पॉजिटिव ग्रें करता हैं पाूजितिव ग्रेंट पासिटीव는 हम कहरे müsste एं ने कहा दिया राइस और वीट और नेगेटिव ग्रेंज उनको भी नेगेटिव क्यों का गया क्योंकि उसमें जैसे वीट है उसमें ग्लुटन की कंटेंट बहुत जाद है और आज कल एसीडिटी की प्रॉब्लम हो रही है तो ग्लुटन इस एसीडिक इन नेचर तो कही ना कह बहुत जादा आज कल ग्लुटन इलर्जी का कॉंसेट आपने सुना होगा वह बहुत आरे सीलियक डिजीज करके बिमारी मतलब जो ग्लुटन इलर्जी तो जो न्यूट्रल ग्रेंज है उसका मतलब यह नहीं है कि वह आपको खाने ही नहीं है बहुत सारे लोग मुझे मिलत नहीं कर रहे हैं बट देयर प्रोवाइडिंग यू ऑल दे न्यूट्रेंट उनसे आपको सारा न्यूट्रेंट कॉंपोनेंट मिल रहा है जो बॉड़ी को रिकॉइड है अब जैसे रागी लगा हो अपने रागी सुना होगा है ना रागी बहुत ज्यादा कैल्शियम हैं कोद्रा कुटकी स्वांक कंगनी हरी कंगनी यह सारे किसी स्पेसिफिक डिजीज को टार्गेट करते हैं लिटल मिलट को तो मैं ऐसे कहा देती हूं यूज्वली की लेडी मिलट है क्योंकि यह बिलकूल एक्जाक्ली आपने बताया कि किस तरह से जो है वह नेगटिव ग लेकिन अगर इसकी बात करें तो अगर हम न्यूट्रल ग्रेंज की बात करें न्यूट्रल ग्रेंज के पीछे यह साइंस बताई जाती है जो मैंने अवी तक पढ़ी उसमें लिखा उसमें यह काता है कि बीमार आदमी को ठीक नहीं करेगा लेकिन तंदुरुस्त आदमी को तंदुरुस्त रखने में साहता फूरी करेंगा यही है यही बिलकुल ऐसे ही है क्योंकि न्यूट्रल ग्रेंज जैसे बाजरा हो गया जवार हो गया रागी होगी यह सारे न्यूट्रल ग्रेंज है अच्छा इसके अलावा एक ग्रेंज और मुझे लग रहा है जो आप शह ग्रेंज माने जाते हैं कभी मतलब जैसे हमें एक ब्रेक देना है रोटेशन डाइट हमें करनी है तो हमें उन ग्रेंज को भी इंक्लिवड करना चाहिए अपनी डाइट में अपनुआ भी होता है कई और बहुत हैं यह एक बात नहीं कर लेकिन पटिकलर अम ग्रेंज के पर कर रहे हैं थोड़ा सा यह कॉम्बीनेशन की बात अब चिडी है तो कॉम्बीनेशन जो है बहुत सारे कॉम्बीनेशन बने हैं अपने कुछ कॉम्बीनेशन के ओपर रिसर्च की हैं कॉम्बीनेशन जैसे अगर हम कोई भी जैसे फर्मेंटेशन है या स्प्राउटिंग करते हैं जिसको खमीर बनाना बोलते हो है ना अगर आप उसको फूड को अगर आप ग्रेंज अब ग्रेंज है क्या देयर प्लांट प्लांट कोई भी चीज है हाव कुड यू थिंक आफ लिविंग वाइल इटिंग डेड फूड उसको जिवा के खाना है तो स्प्राउटिंग का मतलब क्या है कि आपने उसको पहले जिवाया अब मालो हमने ग्रेंज की कोकिंग की तो ग्रेंज में पहले जो पुरानी हमारी ममिया या दादी नानिया क्या करती थी जो उपर ज्ञाग आती थी उसको रिमूव करते जाते थी फ्रॉथ है ना खुले बरतन में पकाना मेरी नानी कंड़ करची तीस अवक्त करती तो उसके पीचे क्या का करती यह जो जाग की बात कर रहे हैं अकेली जाग नहीं थे ऐस बहुत सारा चीज जो यह रोल प्ले करती हैं एंटीNYूटिशनल कॉंपोनेंट्स बोलते हैं कुछ और पड़े लोग कि बहुत सारे दुनिया वह उनको आसान भाशा में समझाना है यह जो एंटी नूट्रिशनल कॉंपोनेंट्स है इनका मतलब है टॉक्सिंज जहर है चलो मैं आपको एक बड़ा सिंपल सा कॉंसेप्ट देती हूं अगर मुझे चोट लगे अगर मुझ जहर हूं ठीक है ऐसी अगर कोई जानवर किसी के उपर अटाक करता है जानवर के पास हाथ पैर है भागने के लिए वो भाग जाएगा बट वाट अबाउट्स पास तो पैर नहीं है वो तो भाग नहीं सकते अगर किसी अनिमल ने जिराफ ने अलिफंट ने उनके उपर तोउसमेन टॉक्सिन है लेकिन हमने उसको कैसे करने उसको जीवा के खा clicking और जीव से जीव हम क्या में मेन Mol एक जीव आ लेविंग फूर जिसको बोलते हैं तो आप यह जो टॉक्सिन हाना इसको अगर रिमूब नहीं हिए तो समटाइम इड से से नॉस्जिया हो ग enzyme जो alpha-galactosidase नाम का enzyme होता है वो हमारी body में नहीं present oligosaccharides को digest करने के लिए तो इसलिए क्या होता है वो जो अगर digest नहीं होगा oligosaccharides हमारे lower intestine में पास कर गए अब वहाँ intestine में क्या होगा microorganisms ने उसके उपर attack किया अब microorganisms ने जब उसको खाया तो क्या प्रोड्यूस किया end product carbon dioxide, hydrogen, methane इस तरह की gases तो वो uneasiness cause करती है gases तो इसलिए मतलब यह जो चीज़े हैं यह toxins हमें रिमूव हमेशा करके खाने जो froth है soaking करते हैं हम दालोंगी तो soaking करने से हमने वो जहाग को निकाल दिया दो दिया उसको उसके बाब processing करना बहुत ज़रूरी है अब राजमा चावल आपने सुना होगा बहुत ज़्यादा देर अगर cook नहीं किया गया थोड़ा सा भी मतलब उसको अगर 10 minutes की cooking में हमने उसको serve कर दिया तो कई लोगों को उससे भी indigestion हो जाती है क्योंकि उसमें प्रोटीन की चेन को बनने नहीं दे रहे प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं बॉड़ी में तो यह एंटी नूट्रिशनल का मतलब है कि टॉक्सिंज हैं आक्च्वल में आपने बताया कि कॉनकॉन कॉन से कंभी नेशन के कैसे हुए हैं धूर के कुराकी तत हमें मिल रही है तो इस तरह reflecting आते हैं कि इस सूब में इस सुबरी कि यह हमरा में रहा है है तो यहिव होगा कि कॉनसे फू जामने टॉक्सिंज भाँर निकालने है यह कॉनसे फू जाताए वो आटोमेटिकली निकल जाते हैं, एक नमबर, नमबर दो कि एक बात करें, तो उसमें यह होता है कि आपने बोला जिवन्त फूड, हमें जिवन्त खाना खाना चाहिए, उसको स्प्राउट करके खाना चाहिए, अब स्प्राउट जो अब हलेक आदमी हजम नहीं कर भाएगा उसको हजम करने के लिए भी मिदा चाहिए, उसमें अंदर हमें डाइजेशन पावर चाहिए, क्योंकि उसको अगर उसकी एक पर्टिकुलर क्वांटिटी होती है, अगर उससे ज्यादा खार लें तो हमें वो भी बादा कर देंगा, यहां मैं आपको कॉंट्राइट को मैं आपने आपने ऐस सच खाए ठीक है, आपको उसका टेस्ट और चाहिए का टेस्ट कुछ फरक लगते हैं कैसा लगते हैं जो स्प्राउटिट चनाह नहीं वो मिठा होते हैं आप जो कहां से अगयी उसमें प्रमोटिंग ने क्या किया जो डाय है स्टार्च कॉंपलेक् इसमाना मीठा हो गया। मैं एक्सपाइट डॉक्टर्स की बात करूं यह मेरी मेरे खुद की खोज नहीं है एक्सपाइट डॉक्टर्स की खोज एक तंदुर स्वेक्ति भी अगर थोड़ा सा उससे क्वांटिटी से ज्यादा स्प्राउट ले लेगा तो वो भी उसको इंडिजेशन पैदा करेगा त उसकेस में वो इंडिजेशन करेंगे जिसको वो चीज सेट नी बैठरी जिसकी बॉड़ी उसको चीज को अड़ाप्ट नी कर पारिया उसके लिए इंडिजेशन कॉस करेंगे अधरवाइस प्राउटिंग तो सिंप्लिफाइड फॉर्म एफूड का कि कई बार कई लोगों वो पास पीपल पीपल है यह वी बात है यह बहुत है कि जादा थर लोगों की आपकी बॉड़ी में बाइज चांग हो जाता है कि वह enzyme आपकी body में by age कम हो जाते हैं, ऐसा नहीं कि वह present ही नहीं है, यह बिल्कुल ही missing है, बट कई वह पावर की बात है, कई लोगों के पास enzyme missing है, हमारी जिन्दगी में जहर इतने बढ़ चुके हैं, इतने ज़्यादा बढ़ चुके हैं कि वह body के अंदर वो power चिन गई है वो power चिन गई है, तो हमें वो शुद्द खाना हमें हजम नहीं हो रहा क्योंकि हमारे पास वो enzyme नहीं है अक्च्छ हमारे जो body है वो अभी इतनी polluted कर चुके है हम लोग कि उसमें वो power ख़तम हो चुके है कि उसको digest कर सके pollution ने इतना pesticide यह लोड़ीड बड़ी वीड सो मैनी पेस्टिसाइड तो वह चीज तो इसमें है अब जैसे मुझे कई लोग कहेंगे कि हमें बोन्स की प्राप्लम है ऑस्टेपारोस लेडीज में हो जाता है उसके रूट रूट कॉस्स में तो कोई जाता नहीं कि वह आप्लट को हमने इतना आसेडिक कर लिया, खाना एसेडिक है, वीट खा रहे हैं, ग्लूटन को नहीं सेड़ बैट था, उनका एसेडिक फूड है, तो अब क्या होगा, उसने मिनरल्स में से, जो हमारी बॉन्स है, उसमें से मिनरल्स लेने शुरू करने हैं, क्योंकि ब्लड की, दूद हम पीना छोड तो osteoporosis हो गया, ऐसी कई बार हमें बड़ा सांस चड़ते हैं, हम चलते हैं, तो वो यह नी सोचते कि हमें सांस क्यों चड़ रहा है, कि उसकी पिछे भी acidity can be the culprit, acidity इसका एक कारण हो सकती है, ठीक है ना, क्योंकि बाडी ने तो अपना mechanism करना है, बाडी self defense पे चलती है, बा carbon dioxide किसी तरीके तो बाहर आएगी ना, तो वो एक्जेल करेंगे हम बार बार, तो वो carbon dioxide को बाहर दखका मारेगी बाडी, इसलिए हम तेसे सांस लेते हैं, हाफते हैं, क्योंकि तो acidity can be one of the reasons, acidity can be one of the reasons, but acidity means pH level बढ़ गया, बाडी के अंदर यह कम हो गया, ठीक है, और वो द quantity से ज़्यादा हो गया, तो वो भी नुक्सान करेगा, पीएच लेवल कम हो गया, तो वो बाडी के अंदर acidity ज़्यादा कर देगा, तो वो काम खराब जाएगा, अब थोड़ा सा पीएच लेवल के उपर आपने, क्योंकि आपने, मैंने देखा कि पीचले, पीएच लेवल जड़े उसमें तत्व हैं, वो कितने होने चाहिए, ब्लाड का पीएच 7.3 है, इट इस नियर तो नूट्रल, नूट्रल के बहुत पास है, अब इस स्केल में क्या होता है, अगर साथ से उपर चला गया, तो वो alkaline हो गया, साथ से नीचे जो भी नंबर आ रहा है, वो acidic है, अगर हम अपना टेस्ट कराने जाते हैं, ब्लाड का, तो अगर उसमें 7.3 से क्रॉस कर गया, इट मीन्स आपका ब्लाड अलके लाइन, बहुत जादा अलके लाइन भी नहीं होना चाहिए, 7.3, 7.4 तक इस ओके, अधर फिर उसमें प्रॉब्लम, ठीक है, और आपको बता ही अगर ब्लाड में जो है वो उसका अधिक जादा हो गया, तो क्या प्रॉब्लम क्रेट करें लाइन, ब्लाड में ब्लाड से रिलेटिड आई, यह भी, कि उसने अपने प्लाड को तो मैंटेन करके रखना है, अलके लाइन तो करके रखेगा ना ब्लाड ने हाथ पर मारने, इसमने ब्लाड में करके रखेगा, तो कही ना कईमनेος, इसमें एक तो ब्लाड में होगा, एक प्लड में होगा, यह जो किमीमेच 5,5 अगर ने होता है, तो प्रॉणम पलाड ब्लाड से पार मायच प्रॉप अब मुबूद जो प्रॉप पी एच होते है किस parecer का हमारी तो हमें हर तरीके से कई ना कई किसी ना किसी फॉर्म में सिम्टम दिखेंगे अगर एसिडिक पी एच है तो वो स्किन पे भी रिफ्लेक्ट होगी अब आप ब्लैमेशीज की बात किया है ब्लैमेशीज हो गया पिमपल्स हो गया और यह चीज़ें होगी तो उसमें अगर पी एच लेवल बढ़ता है तो कौन सा फूड हमें जो हमें उसमें जो सहायता करेगा कि अगर स्किन को सेट करने के लिए तो बहुत सारे आजकल तो ब्रॉक्लीज और अलकलाइन वेजिटेबल मिलेट्स का आप यूज करो मिलेट्स से बहुत अच्छा क्योंकि मिलेट्स में हर चीज हर तरीके के सारे नियूट्रिशनल कॉंपोनेंट्स है पॉजिटिव ग्रेंज है तो स्कीन की प्रॉब्लम्स के लिए भी मिलेट्स काम कर करेंगा अगर बहुत ज्यादा ऐसे डिक है नारियल पानी डेली पीना चाहिए नारियल पानी पीना चाहिए उसमें इस रिच इन मिनरल्स तो वो तो बहुत अच्छा ही है जितना हो सकता आप नारियल पानी का इंटेक कर अपनी बॉड़ी में वैसे आपको जो मतलब करके रखना अगर बॉड़ी बिमार हो गई है तो क्या उसमें उसमें नारियल पानी का इंटेक ज्यादा बढ़ाना चाहिए क्योंकि उसमें कहीं ना कहीं बॉड़ी के अंदर मिनरल्स भी जा रहे हैं अलकिनेटी भी अंदर जा रही है पी एच लेवल भी उसका बैलनस हो पानी तो अपने आप में कम्प्लीट मिनरल फूड है तो हमारा इम्यून सिस्टम करेगा ही करेगा वो पीछे अब करोना पैंडामिक में सबने कितना नारियल पानी का मतलब यूज किया इस वास दरीजन जाते जाते को टिप आप दा इंटर्वू देना चाहिए मुझे ऐसे लगता है कि दाये फूड दाये मेडिसिन पे हमें काम करना चाहिए क्योंकि हिपोक्रेट जैसे आयरवदा के जो डॉक्टर डॉक्टर जो पुराना कांसेप्ट था वो सारा यही था कि हम जो अपने शरीर को ठीक कर सकते हैं मैक्सिम मैं तो कहूंगी हंड़ड परसंट जो डिजीजिस हैं वो हम फूड से ठीक कर सकते हैं तो हमें अच्छा खान पान अच्छे मलब अगर हमारा मन वेवार अच्छा है तो मन कि आज से थोड़ा कम खाओ पर थोड़ा कम क्वांटिटी में थोड़ा अपने आपको भूखा रखो पूरा पेट भर के कभी मत खाओ यह मलब सारी मेरे भाई बंदूओं के लिए यही मैं एक मैसेज देना चाहूंगी कि थोड़ा सा कम अपनी डाइट से थोड़ा सा कम सो आज से थोड़ा कम थैंक यू सर्व डॉड़ा रोजी बंसल तुमसी देख्या भी किस तरीके देना अगर बॉड़ी दे अंदर किसे तरीके दे कुछ चैंजी जान देने पीच लेवल जड़ा हो कटदा है या एल्गिनिटी ज़ादा अपने यह बॉड़ी दे अंदर या देड़े फूड कंबिनेशन्स दी डॉक्टर रोजी ने गल किती है और फूड कंबिनेशन्स अनु क्यों आसी ओही ओही चीजां खांदे आ रहे हैं होटलां दे विच बहुत सारे जड़े ने तजर्बे किते यां देने भी अलग अलग तर आंदे खाने जड़े जड़े लेकिन अगर कराण दे बेच गल कर यह तक कराण दे बेच औहीं कॉंबिनेशन्स जड़े ने ओहुँ आज पर दादे जड़े जड़े जमान्या तो आही चल दे आ रहे हैं तो उही एसी अगगे फालो कार रहे है तो अपने बच्चिया नों दे रहे है उदे पिछे कोई कोई जड़ा वह साइंस जड़ी आउट अनुट डॉक्टर रोजी बंसल ने समझा देती है उमीद कर देया कि वीडियो तो नों पसांद आई है जी पसांद आई है तो इसनों बद तो बद शेयर कर दो क्योंकि एहोज यह वीडियो करकर पचाओन दी लोड आया तांकि समझा कि साड़े पुर्खे किने स्याने सी जिन आने सानु एक ज्यान अगे दिता सानु एचीजा साड़े वास्ते अग्गे इन्होंने लें धियां खोट जड़ी उना दी कीती हुई उनों तो सानु फायदा लेना चाहिए था तो जेकरे जी यह वीडियो करकर जान दिया ने ता झाल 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 झाल